कुछ बड़ा होने वाला है। कल ही 150 troops of Assam Rifles have been moved towards Jammu. ऐसे ही लास्ट मंथ जो आपकी rashtriya rifles हैं उनकी troops around 3 battalions were deployed here in Jammu. और ऐसे ही सीआरपीएफ जो ओडिशा में डिप्लॉयड थी उनको उठाकर यहां पर लगाया गया। Around 2 battalions of CRPF were put here. But क्यों आखिर ये इतनी लंबी चौड़ी प्लानिंग क्यों रिगार्डिंग Jammu? Because Jammu में रिसेंटली टेररिस्ट अटैक्स में हमने एक स्पाइक देखा है। अर्लियर जो टेररिज्म का हॉटबेड था that was Kashmir, लेकिन आज यही आप यहां पर देखते हो कि this is the hotspot of terrorism. But why why Jammu is becoming this hotspot? Because anyways यहाँ की 60% जनता तो यहाँ पर हिंदूज है, so and most of them are either neutral और supported towards the army operations. Problem यहाँ पर एक ओवरआर्किंग ब्रॉड है जो पिछले 5 साल से परसिस्टिंग है। देखिए, हमने 2019 में आर्टिकल 370 को हटाया। अब उसके बाद जस्ट नेक्स्ट ईयर क्या होता है, कोविड पैंडेमिक के टाइम पीरियड पर चाइना यहाँ पर अलग-अलग जगहों पे लद्दाख में पोजीशंस को अक्वायर कर लेता है, तो यहाँ चाइना के साथ स्टैंड ऑफ हो जाता है। तो आर्टिकल 370 लगाने के टाइम पर और उसके बाद ट्रूप्स का मूवमेंट इस तरफ होता है नॉर्थ में, चाइना के साथ स्टैंड ऑफ होता है तो ट्रूप्स का मूवमेंट इस तरफ होता है। अब यहाँ सप्लाई लाइन वीक पड़ जाती है एंड अलॉन्ग विद that इनकी जो टोपोग्राफी है that is very beneficial for the terrorist, for the militants, क्योंकि ये पूरा माउंटेनियस एरिया है। जितना भी कश्मीर के साउथ वाला एरिया आप देख रहे हो, पुंछ है, रजौरी हुआ, आपका रियासी हुआ, रामबन हुआ, डोडा हुआ, उधमपुर हुआ, सांबा, Kathua, all of these region including Kishtwar are mountainous regions. यहाँ पीर पंजाल रेंज है, पीर पंजाल के साउथ में ये सारे हिली माउंटेनियस रीजन्स है and there are jungles here. तो हिल्स का फायदा उठा के, जंगल्स का फायदा उठा के आराम से इन्फिल्ट्रेटर्स यहाँ पर छुप सकते हैं, they can hide here. देखो आज के टाइम पीरियड में लोकल्स आपको एक्सेप्ट करें, जब आप विलेज में जाओ आपको खाना वाना दे, आपके साथ क्रिकेट खेलें, जैसा नाइन्टीज़ में होता था वैसा आज के टाइम पे नहीं होता। लेकिन जंगल्स में, केव्स में, टनल्स में आप हाइड आउट्स अपने ढूंढ सकते हो और उसके बाद आर्मी पर अटैक कर सकते हो, जो आर्मी कॉन्वॉयज निकलते हैं उसके ऊपर। And again this area is beneficial because ये आप देखो, ये मीरपुर मुजफ्फर, मुजफ्फराबाद है, अगेन पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है और यहाँ पर अपनी बॉर्डर लगती है। अब इंटरनेशनल बॉर्डर से ये रीजन बहुत पास में है, तो यहाँ पर ये लोग क्या करते हैं, अपने जो कटर्स हैं, आइसोलेटेड इंसुलेटर कटर्स से बॉर्डर वॉर्डर काट देते हैं। यहाँ जो लेयर है, 3 लेयर की सिक्योरिटी होती है बॉर्डर पर, बट उसके बावजूद कुछ कुछ जगहों पर आपकी लोकेशंस ऐसी है कि इजीली आप कहीं ना कहीं क्रॉस कर सकते हो। रिवर्स हैं और अभी मानसून का टाइम है, मानसून के टाइम पीरियड पर यहाँ पर एलिफेंट ग्रास ग्रो होती है। ये इन, इन ये जो आपके अलग अलग एरियाज हैं बॉर्डर के, स्पेशली जहाँ पर पानी है उस टाइम पीरियड पे तो ग्रास ग्रो होगी, अब देखना मुश्किल है। और इसी के साथ साथ इन्होंने टनल्स बना रखी हैं बॉर्डर के पास, तो ये इन सारी एक्टिविटीज से जैसे तैसे अंदर आ जाते हैं।
अब यहाँ पर सवाल ये है कि are these people really trained that well? देखिए ये तो पता है आर्मी के अकाउंट से भी, बहुत सारे रिटायर्ड जनरल्स के अकाउंट से भी कि यहाँ पर बहुत सारे लॉन्च पैड्स हैं, ये न्यूज़ में भी आता रहता है, 60 से 70 लॉन्च पैड्स है इस तरफ जो तैयार रहते हैं इन्फिल्ट्रेट करने के लिए, दैट इज फाइन। लेकिन क्या हमारी आर्मी उतनी कंपीटेंट नहीं हो इनको रोकने के लिए? एक्चुअली हमारी आर्मी कंपीटेंट है, बट यहाँ पर आपके लिए सिर्फ और सिर्फ टेररिस्ट नहीं भेजे जा रहे हैं, जो भेजे जा रहे हैं वो खुद कमांडोज हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि वो पाकिस्तान के कमांडोज हैं, स्पेशल सर्विस ग्रुप के। इनफैक्ट ये बहुत बार ऐसा देखा गया है कि ये ऐसे कमांडोज को सिविलियन ड्रेस पहना देते हैं और उसके बाद ये कमांडोज सारे हर्डल्स को पार करते हुए जैसे तैसे Jammu में घुस जाते हैं। एक इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग अभी बॉर्डर से लगभग 400 ऐसे कमांडोज हैं जो बॉर्डर क्रॉस किए कहीं से और फिर धीरे-धीरे यहाँ पर ऐसे स्प्रेड आउट हो गए, फैन आउट हो गए और ये अब धीरे-धीरे एक्टिविटीज़ कंडक्ट कर रहे हैं जिनसे इनका पता चल रहा है। Now there is one another factor here, the local support. बहुत सारे लोग बोल रहे हैं जितने इंसिडेंट्स हो रहे हैं ना ये लोकल सपोर्ट के बिना नहीं हो सकते, तो यहाँ पर लोकल सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। देखो बॉर्डर पर सिक्योरिटी नीडेड है, इनफैक्ट आप देखो 400 किलोमीटर से ज़्यादा बॉर्डर Jammu की है, इंटरनेशनल बॉर्डर वाली, और इसमें से लगभग 100 किलोमीटर ही सिक्योर है। 60 से सा-, 70 किलोमीटर पर लगभग एडवांस फेंसिंग है और 40 किलोमीटर पर वाटर लाइट्स लगी हुई हैं। उससे ज़्यादा यहाँ पर इनफैक्ट 1/4 बॉर्डर सिक्योर है, बाकी इनसिक्योर ही है। अब वहाँ पे टेरेन पे डिपेंड करता है, अगर एक नदी बह रही है, आराम से घास वास उगी हुई है, कुछ थोड़ा सा हिली रीजन है या कुछ टनल बना रखी है पहले से, तो आराम से इन्फिल्ट्रेट करना ईजी होता है। सो दैट इज देयर। अब यहाँ एक और फैक्टर है, that factor is related to local support. देखिए लोकल सपोर्ट में ऐसा नहीं है कि these people majority are supporting the army. देखिए ये पीपल Jammu के people, many of them are in fact Kashmiri Pandits, they have been the witnesses, the victims of the violence inside Kashmir. तो बहुत सारे इनमें से कश्मीर से Jammu आए थे। So these people are not that problematic. Problem जो बाकी की पॉपुलेशन है उसमें है। अब हिंदूज के अलावा मेजोरिटी बाकी पॉपुलेशन कुछ कुछ ट्राइब्स है, जैसे आपके ट्राइबल्स में गुज्जर बकरवाल आते हैं, आपके ट्राइबल्स में यहाँ पर पहाड़ी लोग आते हैं। अब देखिए प्राइमरीली आप देखो Gujjar Bakarwal, even though they their majority religion is Muslim, prominent religion, despite that they have been supportive of the army and that has been recognised by the army right since 1947। लेकिन कुछ इंसिडेंट्स होते हैं जिनसे अब इनकी लॉयल्टी क्वेश्चन में आ रही है। We shouldn't say this, but अब ऐसे आर्टिकल्स आ रहे हैं, ऐसी चीज़ें आ रही है तो डिस्कस करना पड़ेगा। देखिए बात क्या है कि ये अब क्या होता है कि jammu kashmir में 370 हटता है और फिर पहाड़ी को रिजर्वेशन मिल जाता है। अब पहाड़ी को रिजर्वेशन मिलता है तो बकरवाल्स का शेयर कम होता है और इससे इनको प्रॉब्लम होती है। और इसके साथ साथ कुछ इंसिडेंट्स हुए थे, जैसे याद करो 2018 के आसपास कठुआ डिस्ट्रिक्ट में एक इंसिडेंट हुआ था, that was the rape of a minor girl.
अब यहाँ इस इंसिडेंट के आसपास जितना सोशल मीडिया पे एकोइंग हुई वो इन माइनॉरिटीज़ में, इन ट्राइब्स में गवर्नमेंट के खिलाफ चली गई। सो दैट इज देयर। अब लोकल सपोर्ट में ऐसा नहीं है सिर्फ ये लोग हैं, एक्चुअली स्लीपर सेल्स भी हैं। आप देखो बहुत सारे ऐसे स्लीपर सेल्स हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, इनफैक्ट यहाँ पर लोकल्स हैं जो कि माने जाते हैं that they have been the local support, they have been the overground workers here to multiple terrorist organisations. होता क्या है, नाइनटीन नाइंटीज़ में कश्मीर में मिलिटेंसी पूरी यहाँ पर पीक पर थी, तो उस टाइम पीरियड पर बहुत सारे ऐसे लोग थे, सेक्शंस थे पर्टिकुलरली मुस्लिम पॉपुलेशन में जो यहाँ पर आए इस रीजन में और फिर यहीं बस गए। Now they were overground workers, लेकिन ये इनएक्टिव थे बहुत टाइम पीरियड तक। अब जब 370 हटता है तब इनकी ज़रूरत टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को पड़ती है, तब सडनली इनको एक्टिव किया जाता है। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं, इनफैक्ट एक दो जो किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट के ऐसे हेल्पर्स हैं, ओवरग्राउंड वर्कर्स हैं, इनके ऊपर 50-50 लाख की तक की बाउंटी भी है, गवर्नमेंट ने डाल रखी है। तो ये लोग हेल्प करते हैं। जैसे ये लोग बॉर्डर क्रॉस करेंगे एसएसजी कमांडोज, तो इनको ये ओजीडब्ल्यूज लेकर आएँगे अंदर और फिर अंदर जाकर इनको जंगल में छुपाएँगे, इधर उधर छुपाएँगे, केव्स में छुपाएँगे, and that is why this cycle will go on. तो वायलेंस इसलिए चलेगा। अब देखो इसके बाद एक और यहाँ पर एंगल है, ये हमने डिस्कस किया जितना जो भी वहाँ पे लोकल, यू नो, लोकल टोपोग्राफी है, लोकल चीज़ है, लेकिन ऐसा तो नहीं हो सकता कि टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के सपोर्ट के बिना ये सब हो जाए। Terrorist have been the major stakeholders here, right. तो ऐसे कुछ कुछ टेररिस्ट ग्रुप्स हैं। अब होता क्या है आपको पता है, ऐसे टेररिस्ट ग्रुप्स हैं जैसे लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद, ये इनको आईएसआई सपोर्ट करती है, that is well established in India. Jaish e Mohammed ने बहुत सारी ऐसी अटैक्स किए हैं और इसके अलावा लश-, लश्कर तैयबा ने जैसे 26/11 के अटैक्स किए थे। Now these were supportive, they, they were supported by ISI. अब, अब क्या होता है, पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर पड़ता है internationally and that too from FATF कि तुमको ग्रे लिस्ट में ही रखेंगे वगैरह वगैरह, तो इन ऑर्गेनाइजेशंस पर प्रेशर पड़ने लगता है। इनफैक्ट यूनाइटेड नेशंस में इंडिया प्ली करता है, जैसे लश्कर तैयबा के अब्दुल रहमान मक्की के बारे में कि इसको 1267 सैंक्शंस कमेटी में लगाओ। शुरुआत में ऐसे एफर्ट्स को हमारा जो दोस्त है चाइना, हमारा क्या किसका दोस्त है आपको पता ही है, ये यहाँ पर रेजिस्ट करता है, बट उसके बाद इनको भी थोड़ा यील्ड डाउन करना पड़ता है because these have been the terrorist, ये इंटरनेशनली प्रूवन है, एविडेंसेस है सारे। अब यहाँ पे ये होता है कि उसके बाद इनके ऊपर प्रेशर पड़ता है, तो ये जो ऑर्गेनाइजेशंस का कैडर होता है ये नई तरीके ढूंढता है और अब ये नई ऑर्गेनाइजेशंस बना देंगे। अब नई ऑर्गेनाइजेशंस है जैसे कश्मीर टाइगर्स हुआ, फैसिस्ट फ्रंट हुए, ये नए आर-, नाम बना देते हैं और इन नए नेम से अब ये एक्टिविटीज़ कैरी आउट करते हैं। इनमें से कुछ कुछ सोशल मीडिया पर प्रोपोगंडा करते हैं। अब आपके इंटरनल सिक्योरिटी के सिलेबस में एक लाइन ही है, सोशल मीडिया नेटवर्क्स का इंटरनल सिक्योरिटी की तरफ चैलेंजेस या कम्युनिकेशन नेटवर्क्स का इंटरनल सिक्योरिटी के लिए challenges. So that is there. Social media का रोल है, सोशल मीडिया यहाँ पर डिवाइड प्ले करने की कोशिश करेगा। जैसे आपने बुरहान वानी के केस में देखा था, एक ऐसा यहाँ पर इसको बुरहान वानी के केस में इसको एनकाउंटर की तरह दिखाया गया कि ये तो एक एनकाउंटर है और एक मासूम बच्चे का एनकाउंटर है, और फिर उसके फ्यूनरल पर इतने सारे लोग जमा हो गए और उसे सॉर्ट ऑफ सेलिब्रेट किया गया सोशल मीडिया पे। एंड दैट्स वाई बहुत सारे यूथ को ऐसे मोटिवेट किया जाता है to become radicalised, to get attracted to this radicalised ideology and then become the sleeper cells और ओवरग्राउंड वर्कर्स। तो ये पूरा साइकिल ऐसे चल रहा है। अब इसमें गवर्नमेंट, क्या गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रही है? ऑफकोर्स कर रही है। आप देखो गवर्नमेंट ने अभी रिसेंट टाइम पीरियड में बहुत सारे स्टेप्स लिए, चाहे राष्ट्रीय राइफल हो, चाहे सीआरपीएफ हो, चाहे आपकी assam rifles हो। assam rifles तो इनफैक्ट फेमस है, आप देख, आप जानते ही हो नॉर्थ ईस्ट में, और ये तो जहाँ भी जाते हैं बहुत स्ट्रांगली चीज़ों से डील करते हैं। ऑल्दो इनका कंट्रोल डुअल है, but still they have been very effective. तो आप देखो मेजर इंसिडेंट्स हुए 2023 में भी, 24 में भी, इसके बाद से ये सारी चीज़ें हो रही है। बाय द वे, अगर आप एक, एक सिस्टमेटिक प्रिपरेशन करना चाहते हो UPSC के लिए, and that to for 2025 और 2026, तो आप हमारे सेंटर्स को विजिट कर सकते हो, राइट? तो इससे आपको एक प्रॉपर रोड मैप मिल जाएगा फॉर योर प्रिपरेशन। और इसी के साथ साथ, uh, if you want to join the batches foundation, either English और हिंदी, हिंदी वाली मुखर्जी नगर में, इंग्लिश वाली करोल बाग में, और in English and Hindi both outside of Delhi in UP Prayagraj, तीनों केसेस में आप इंक्वायर कर सकते हो। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक्स है, वहां पर क्लिक करके। So that is there. Course बहुत कॉम्प्रिहेंसिव होगा, सारे फीचर्स आपके लिए कवर्ड रहेंगे। And along with that Unacademy app भी आप डाउनलोड कर सकते हो for better updates, current affairs knowledge, सारा जो कंटेंट है फ्री में फॉर दैट। एंड इसका भी डिस्क्रिप्शन लिंक जो है वो वीडियो के नीचे प्रोवाइडेड है। सो दैट इज देयर। तो आप देखो लोकल रेजिडेंट्स के लिए इसके बहुत सिवियर कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं। तो locals have always been supportive of the army to quell such incidents. इसलिए लोकल पॉपुलेशन का सपोर्ट jammu में इतना इंपॉर्टेंट शायद नहीं है, लेकिन इनको भी ऑर्गेनाइज करने की नीड है। 1990s में गवर्नमेंट ने, इंडियन गवर्नमेंट ने यहाँ पर विलेज डिफेंस ग्रुप्स बनाए थे, इनको दोबारा एक्टिव करने की नीड है। ऐसे ही यहाँ पर पुलिस के स्पेशल पर्पस ऑपरेशंस होते हैं। ये पुलिस ऑफिसर्स के अंदर ही ट्रूप्स रहते हैं जो कि लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए लोकल एरिया में अपना फोर्ट होल्ड करके टेररिस्ट के सामने डटे रहने के केपेबल होते हैं। हालांकि उसके बाद तो आर्मी के रीइंफोर्समेंट्स आ ही जाएंगे इन सम टाइम, लेकिन कुछ टाइम पीरियड के लिए आपके पास कुछ होना चाहिए ना। सो, ये जो स्पेशल आपके ऑपरेशंस हैं, ये लोग भी रेडी हैं। इनफैक्ट ये लोग विलेज डिफेंस आपके जो ग्रुप्स हैं उनको हेल्प भी करेंगे अब। तो इनसे क्या होता है, एक सेल्फ डिफेंस के मैकेनिज्म्स डेवलप होते हैं, लोगों में ये अवेयरनेस डेवलप होती है that yes we have to be vigilant of these type of activities. और जैसे ही ऐसा कुछ होता है खुद भी अवेयर रहना है, खुद का भी डिफेंस करना है और गवर्नमेंट को भी इन्फॉर्म करना है, आर्मी के को भी इन्वॉल्व करना है। इनफैक्ट यहाँ पर ग्रिड का भी डिस्कशन है कि जो आपने ट्रूप डिप्लॉयमेंट कर रहे हो आप रिसेंट टाइम पीरियड में, उनका जो डिप्लॉयमेंट है ग्रिड का वो कैसे करो, कैसे उनको ग्रिड में अकोमोडेट करो, so that is also there. तो अलग-अलग डिप्लॉयमेंट्स हैं, अलग-अलग मेजर्स हैं। बेसिकली ये है कि स्ट्रैटेजिक मीटिंग्स हो रही हैं, इमीडिएट मेजर्स किए जा रहे हैं, लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी है, सारी चीज़ें हैं, अलग-अलग बटालियंस हैं। तो बाकी आपको क्या लगता है इस टॉपिक के बारे में बताइए ज़रूर। Like, share, subscribe and thank you people, stay connected.